Hello and welcome back to nk digital point. So guys, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं इमकान, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel nk digital point. काफी कमेंट्स मेरे पास जो आते हैं उसमें बोलते हैं कि भाई TVS insta emi card से कैसे हम Flipkart पे शॉपिंग करें। जी हाँ गाइस, क्योंकि जब आप Flipkart पर शॉपिंग करते हैं जाकर, आपको वहां पर TVS insta emi card का ऑप्शन मिलता ही नहीं है। कैसे मिलेगा आपको TVS insta emi card का ऑप्शन ताकि आप शॉपिंग कर सकें? आपको खरीदना है mobile phone, laptop, TV, fridge या फिर वॉशिंग मशीन। पैसे भी नहीं है, क्रेडिट कार्ड भी नहीं है और आपका TVS insta emi card भी आपको शो नहीं कर रहा है Flipkart के अंदर। कैसे शो करेगा मैं बताऊंगा इस वीडियो के अंदर, वीडियो में बने ना। दूसरी बात, अगर आपके पास TVS insta emi card है तो आप अपने TVS insta emi card पर पच्चीस हजार रुपए का लोन भी ले सकते हैं, जिसमें आपको एक भी डॉक्यूमेंट्स नहीं देना है लोन लेने के लिए। जी हाँ, ना आधार कार्ड देना ना पैन कार्ड देना, ओनली बैंक अकाउंट डिटेल और लोन आपके बैंक अकाउंट के अंदर पच्चीस हजार तक का मैक्सिमम लोन मिलेगा। बताऊंगा आपको कैसे आपको यहाँ पर ये लोन मिलेगा। तो गाइस, अगर आप भी करना चाहते हैं ऑनलाइन शॉपिंग या फिर लेना चाहते हैं लोन, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना। हो सके तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा देना ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे डायरेक्टली रिडायरेक्ट हो जाएंगे आप प्ले स्टोर पर या फिर एक वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी जहां पर कंप्लीट डिटेल मैंने बता रखी है कैसे आप TVS insta emi card से ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं और कैसे आपको यहाँ पर लोन मिलता है। ठीक है, तो फिलहाल मैं हूं प्ले स्टोर पर, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर यह है TVS Credit saathi app। देखिए, आपको सबसे पहले तो TVS Credit saathi application download करनी होगी प्ले स्टोर से। ठीक है, अब मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं, अगर आपने ऑफलाइन बाजार जाकर कोई मोबाइल फोन खरीदा है फाइनेंस पर और आपने टीवीएस से फाइनेंस कराया है, क्या आपको पता है टीवीएस से अगर आप फाइनेंस कराते हैं तो टीवीएस आपको इंस्टा ईएमआई कार्ड के लिए भी ऑफर कर दिया। अगर नहीं पता तो चलिए बताऊंगा आपको यहाँ पर, अगर आपके पास TVS insta emi card नहीं है कैसे आप बना सकते हैं, ये भी आपको बता दूंगा इसी वीडियो के अंदर। तो वीडियो है ऑल इन वन, सब कुछ आपको आज पता चलने वाला है टीवीएस के बारे में। अगर आपके पास TVS insta emi card नहीं है कैसे बना सकते हैं, कैसे लोन ले सकते हैं, कैसे ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। ठीक है, तो ये टीवीएस साथी एप्लीकेशन है गाइस, यहाँ पर आप अपने पूरे लोन अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं। इंस्टा ईएमआई कार्ड आपको मिलेगा, लोन ले सकते हैं, एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, ओपन करनी है और अपने उस मोबाइल नंबर से आपको यहाँ पर लॉगिन करना है जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है आपके फाइनेंस जो आपने कराया है, ठीक है, जो उस फाइनेंस के साथ में। और देखिए, जब आप अपने उस मोबाइल नंबर से, जिस जो मोबाइल नंबर आपने उस वक्त दिया होगा जब आपने फाइनेंस कराया होगा टीवीएस से, ठीक है, वो मोबाइल नंबर जब आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करेंगे, लॉगिन करेंगे, तो आपको इंटरफेस कुछ ऐसा दिखाई देगा और आपको यहाँ पर एक पॉपअप दिखाई देगा, वो है इंस्टा कार्ड का transfer fund your bank account. यानी अगर आपके पास TVS insta emi card बना हुआ है तो यहाँ पर आपको आपको बोलेगा भाई देखिए 24 घंटे में कभी भी आप पैसे निकाल सकते हैं अपने TVS insta emi card से, और 30 मिनट पैसे आपके अकाउंट के अंदर आ जाएंगे। ट्रांसफर now पे क्लिक करना है या फिर इसको स्किप कर देना, नहीं तो आपको यहाँ पर पॉपअप दिखाई देगा TVS insta emi card बनाने के लिए। बस आपको 4 से 5 स्टेप में ये कार्ड बनाना है और कार्ड आपका बन जाएगा। कैसे बनाना है आई बटन पर क्लिक करके देख लो, वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है। ठीक है, अब बात करते हैं यहां पर कि भाई आपको खरीदना है सामान Flipkart पर, कैसे खरीद सकते हैं या फिर Amazon पर कैसे खरीद सकते हैं। उसके लिए बहुत ही सिंपल स्टेप है। सबसे ऊपर दिखाई दे रहा है आपका TVS Insta Card, देख सकते हैं स्क्रीन पर।
अरे नहीं भाई, ये है भाई साहब TVS Insta Card जो आपको सबसे ऊपर दिखाई दे रहा है। अगर वहां पर नहीं दिख रहा आपको तो नीचे यहाँ पर देख सकते हैं एक टैब भी अलग से है इंस्टा कार्ड का, आपको यहाँ पर क्लिक करना है या फिर वहां पर क्लिक करना है। उसके बाद आना एक ओटीपी आएगी। देखिए आपका वो मोबाइल नंबर जो लिंक है आपके अकाउंट के साथ में वो आपके फोन के अंदर होना चाहिए। जैसे ओटीपी डालेंगे आपका कार्ड आपके सामने आ जाएगा। देखिए ये है मेरा कार्ड, इंस्टा कार्ड है, ठीक है, नौ तैंतीस तक इसकी वैलिडिटी है और इसके अंदर लिमिट है पिचासी हजार रुपए की। देखिए सबसे पहले तो जब आप अपना इंस्टा ईएमआई कार्ड बनाएंगे ना तो आपको यहाँ पर कंप्लीट केवाईसी करनी होगी, फुल केवाईसी आपको यहाँ पर करनी होगी। अब देखो यहाँ पर मुझे ये फुल केवाईसी करने के लिए बोल रहा है, आप देखिए यहाँ पर, ठीक है, ये फुल केवाईसी करने के लिए बोल रहा है कि भाई केवाईसी वेरीफाई कीजिए, ई मैंडेट कर लीजिए। ई मैंडेट तो मैंने शायद कर लिया है, लेकिन फिर मुझे यहाँ पर ये नोटिफिकेशन दिखा रहा है, ठीक है। आपने इंस्टा ईएमआई कार्ड को यूज करके Flipkart पर शॉपिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, शॉपिंग करना चाहते हैं अगर आप, यहाँ पर ऑनलाइन शॉप का टैब दिखाई दे रहा है, यहाँ पर क्लिक करना है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर से बोल रहा हूँ, केवाईसी फुल कर लेना, तभी आपको ऑप्शन मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। जब आपके सामने पेज कुछ ऐसा ओपन होगा, जब आप ई कॉमर्स पे शॉपिंग करना चाहते हैं, ठीक है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक होम अप्लायंसेज जो भी आप लेना चाहते हैं देख लीजिएगा। यानी आप मोबाइल फोन इलेक्ट्रॉनिक लेना चाहते हैं, प्रोडक्ट होम अप्लायंसेस लेना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। ई कॉमर्स पे हमें क्लिक करना तो ई कॉमर्स पे आप क्लिक करेंगे और ई कॉमर्स पे क्लिक करने के बाद में ये देखिए यहाँ पर एक छोटा सा टिक हो गया ग्रीन कलर का, और यहाँ पर देखिए ई कॉमर्स में यहाँ पर जो है तीन एप्लीकेशन है जो आपको दिखाई दे रही है, Flipkart, Amazon और ज़ेबर्स डॉट कॉम। अभी क्या है कि टीवीएस ने Flipkart, Amazon और ज़ेबर्स पर जो है ऑनलाइन शॉपिंग करने के लिए खोल दिया अपने इंस्टा ईएमआई कार्ड को, भैया आप यहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं। और अगर आप मोबाइल भी कर देंगे ना यहाँ पर, अगर आप ये मोबाइल भी कर देंगे तो इसके अलावा मोबाइल में यहाँ पर दो कंपनी आपको दिखाई देगी, देख सकते हैं ये वाली, ठीक है। इसके अलावा आप इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट लेना चाहते हो तो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे ये वाली कंपनी वोल्टास और बोट। इसके अलावा अगर आप होम अप्लायंसेस लेना चाहते हो तो आपको मिलेगा सिम्फनी के अंदर, ठीक है। तो आप बस ये सिलेक्ट कीजिएगा कहाँ पे आप लेना चाहते हैं, ई कॉमर्स, ठीक है, आपने शॉप नाउ पे क्लिक करना है। हाँ, आपको यहाँ पर एक बात का जरूर ध्यान रखना है, अगर आप डायरेक्टली Flipkart एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन करेंगे, वहां पर देखेंगे वहां पर आपको TVS insta emi card का ऑप्शन नहीं मिलेगा पेमेंट करने के लिए। आपको क्या करना है, टीवीएस एप्लीकेशन के अंदर ही आना है, वहीं से डायरेक्टली आपको जो है Flipkart ओपन करना है, तभी आपको ऑप्शन मिलेगा। अभी देख सकते हैं स्क्रीन पर। अभी तो सबसे पहले आपको क्या करना है, लॉगिन करना है, ठीक है। लॉगिन करना है अपने उस मोबाइल नंबर से जो लिंक है आपकी टीवीएस के साथ में, ठीक है। मैं करता हूँ कंटिन्यू पे क्लिक। अपना मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर वो डालना है जो लिंक है टीवीएस के साथ में। उसके बाद एक ओटीपी आएगी, ओटीपी आपको यहाँ पर डालनी है और ओटीपी डालने के बाद जो है भाई यहाँ पर जो है सोलह छिहत्तर पिचासी, सोलह छिहत्तर और पिचासी मैंने डाल दिया, वेरीफाई पे क्लिक किया। अब देखिए मैंने यहाँ पर कर लिया लॉगिन। लॉगिन करने के बाद में अब देखिए मेरी फुल केवाईसी नहीं है और ना ही मैंने ई मैंडेट कर रखा, मैंने आपको पीछे भी दिखाया था। हो सकता है मेरा ऑप्शन यहाँ पर ना दिखाई दे मुझे। आपको ये सभी काम कंप्लीट करने हैं तभी आपको यहाँ पर टीवीएस कार्ड से शॉपिंग करने का जो है वहां पर टैब दिखाई देगा। अभी मैं आपको एक प्रोडक्ट कार्ट में डालकर दिखा रहा हूं। जो भी प्रोडक्ट आप लेना चाहते हो उसको कार्ट में डालना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको सबसे नीचे यहाँ पर दिखाई देगा ईएमआई का टैब, आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ऑल ईएमआई ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर अगर टीवीएस से प्रोडक्ट अवेलेबल होगा मिलने के लिए तो आपको टीवीएस यहाँ पर दिखाई देगा, वरना नहीं दिखाई देगा, ठीक है।
तो यहाँ पर भाई टीवीएस मेरा शो नहीं कर रहा है और मुझे पता है ये शो क्यों नहीं कर रहा है, ये शो इसलिए नहीं कर रहा है गाइज क्योंकि मैंने टीवीएस की फुल केवाईसी यहाँ पर नहीं की है। मेरा शो इसलिए नहीं कर रहा गाइज क्योंकि मैंने फुल केवाईसी नहीं की है, तो ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है गाइज, देखिए बहुत ही सिंपल स्टेप है। जब आप प्रोडक्ट में डालें, जब आप प्रोडक्ट को कार्ट में डालेंगे, कार्ट में डालने के बाद देखिए यहाँ पर आपको ईएमआई में जाना है, ठीक है। और ईएमआई में जाने के बाद गाइज आपको यहाँ पर जो है देख सकते हैं नीचे टीवीएस का एक टैब दिखाई देगा, आपको टीवीएस चूज करना और जैसे आप टीवीएस यहाँ पर चूज करेंगे आपको बस एक ओटीपी डालनी है, टेनर चूज करना, आपका पेमेंट सक्सेसफुल यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। सेम इसी तरीके से गाइज आप जो है Amazon पे भी कर पाएंगे। अगर आप Amazon पे करना चाहते हैं, Amazon पे भी आपको सेम यही करना है, ठीक है। प्रोडक्ट को चूज करना है, ईएमआई में जाना है और जैसे आप ईएमआई में जाएंगे यहाँ पर देख सकते हैं टीवीएस आपको यहाँ पर दिखाई देगा, टीवीएस को आपको चूज करना है और जैसे आप टीवीएस को चूज करेंगे ईएमआई टेनर चूज करना है और आपको यहाँ पर पेमेंट कर देना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल स्टेप है। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर जो है देखिए ई मैंडेट कंप्लीट करना होगा, ठीक है। ई मैंडेट मेरा कंप्लीट नहीं है, कंप्लीट करने के लिए मुझे बोल रहा है, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर मुझे ये केवाईसी करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। ये बोल रहा है कि अपनी केवाईसी भी वेरीफाई कीजिए, तो पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर डालना है और वैलिडेट पे क्लिक करना है, ठीक है। मैं पैन कार्ड का नंबर डाल के वैलिडेट कर देता हूँ एक बार, ठीक है। और जो है उसके बाद जो है मुझे यहाँ पर सक्सेसफुली मेरी केवाईसी हो जाएगी, आधार कार्ड से केवाईसी मुझे यहाँ पर करनी होगी, ठीक है। तो मेरी देखिए केवाईसी तो सक्सेसफुली हो चुकी है, केवाईसी तो मेरे केवल पैन कार्ड की डिटेल मांग रहा था जो मेरी सक्सेसफुली हो चुकी है, मैंडेट करना मुझे बाकी है, ठीक है। तो ये तो हो गया भाई साहब कैसे आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। अब बात करते हैं कैसे आप लोन ले सकते हैं अगर आपको TVS insta card मिला हुआ है। तो उसके लिए आपको बैंक ट्रांसफर पर क्लिक करना है। जो आप बैंक ट्रांसफर पर क्लिक करेंगे एक ओटीपी आपके पास आएगी, ओटीपी आपको यहाँ पर डालनी है, अलाउ करना जितनी बार भी अलाउ करने के लिए बोले। और उसके बाद गाइस देखिए आप यहाँ पर कितने पैसे निकाल सकते हैं। आप मैक्सिमम पच्चीस हजार रुपये ही निकाल पाएंगे अपने TVS insta EMI card से, इससे ज्यादा नहीं निकाल सकते। मेरी पचासी की लिमिट है, लेकिन पच्चीस हजार रुपये निकाल सकता हूँ, ठीक है। इससे कम आप जो है तेईस हजार पंद्रह हजार देखिए अपनी मर्जी चूज कर सकते हैं, पाँच से लेकर पच्चीस हजार रुपये तक आप यहाँ पर निकाल सकते हैं। बाकी आपकी मर्जी जो भी आप निकालना चाहते हैं। उसके बाद प्रपोज करना है लोन के लिए। उसके बाद नीचे आपको टेनर चूज करना है, नौ महीने, छह महीने, बारह महीने, जो भी आप चूज करना चाहते हैं। डेट ऑफ बर्थ डालना है और प्रोसीड करना है। जैसे आप प्रोसीड करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट को वेरीफाई करना है और लोन को लेना अपने बैंक अकाउंट के अंदर, ठीक है। बस ये छोटा सा काम आपको करना है, लोन मिल जाएगा आपके बैंक अकाउंट के अंदर, ठीक है। तो गाइज इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं ऑनलाइन शॉपिंग करने के लिए TVS insta emi card को। ऑनलाइन अगर आप लोन लेना चाहते हैं टीवीएस इंस्टा ईएमआई कार्ड से, वो भी आप ले पाएंगे। अगर आपका कार्ड अभी तक नहीं बना है तो बना लीजिए, लेकिन आपको लॉगिन करना होगा उस मोबाइल नंबर से जो लिंक है आपके फाइनेंस के साथ में ऑलरेडी। और अगर आप एग्जिस्टिंग कस्टमर नहीं है टीवीएस के तो आपको insta EMI card online apply करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। पहले आपको कोई फाइनेंस कराना होगा ऑफलाइन किसी भी स्टोर में जाकर, और जैसे आप फाइनेंस करा लेंगे दो से चार महीने के बाद जैसे आप ईएमआई पेमेंट करेंगे, ठीक है, टाइम से, उसके बाद आपको automatically TVS insta EMI card के लिए ऑफर मिल जाएगा। तो गाइस ये वीडियो कैसी लगी लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। चलेगा आज मिलते हैं कल एक मिनट साथ में ये वीडियो बहुत। Thank you so much.